दो बच का 10 मिनाट और 17 सिकीन हो चुके हैं आकाश वानी दिल्ली के गोल्ड चैनल पर आप सुन रहे हैं हम तुम साथ साथ और आपके साथ है रजनी पिछले शुकरवार जब आपसे मुलाकात हुई थी तो हमने उन फिल्मों की गीत आपको सुनवाए थे जो किसी ना किसी प्रादेशिक फिल्म का रिमेक थी आज बात करेंगे उन फिल्मों की जो किसी विदेशी फिल्म से प्रेरित थी नब्वे के दशक की फिल्मों के यूगल गीत की शुरुआत करते हैं अकेले हम अकेले तुम फिल्म के इस लोग प्रियेदो गाने से अकेले तुम फिल्मों के दोगाने से लोग खाऎने से यूपल पिल्मों के इस लोगल गीत की विल्मों के दिこ गाने से फिल्मों के दिल्मों के बाई यूपल भीत की था अक्टू congregation की राजा को रानी से प्यार हो गया पहली नजर में ही खुमार हो गया दिल जीगर दोनों घायल हुए तीरे नजर आर पार हो गया राजा को रानी से प्यार हो गया राजा को रानी से प्यार हो गया पहली नजर में ही खुमार हो गया दिल जीगर दोनों घायल हुए तीरे नजर आर पार हो गया राजा को रानी से प्यार हो गया रानी से प्यार हो गया राहों से राहे बाहों से बाहे मिलके भी मिलती नहीं होता है अकसे अर्मा की कलिया खेलके भी खेलती नहीं पिर भी न जाने क्यों नहीं माने दिवाना दिल बेकरार हो गया राजा को रानी से प्यार हो गया पहनी नजर में ही खुमार हो गया ओ दिल जीगर दोनों घायल हुए तीरे नजर आर पार हो गया राजा को रानी से प्यार हो गया बहुतं हो गया रानी को देखो नजरे मिली तो आँखें चुराने लगी खरती भी क्या वो सर को छुका के अंग ना घुबाने लगी राजा ने ऐसा जादू चलाया ना करती करती इतरार हो गया राजा को रानी से प्यार हो गया पहली नजर में ही खुमार हो गया दिल जी गल दोनों खायल हुए तीरे नजर आर पार हो गया अकेले हम अकेले तुम जिसके मुखे कलाकार थे आमिर खान, मनिशा कोईराला, आदिल रिजवी, देवेन वर्माव, तन्वी आजमी यह फिल्म 1989 की अमेरिकन फिल्म क्रेमर वर्सस क्रेमर से प्रेरी थी अगला गी चुनते हैं 1993 की फिल्म बाजीगर से जो की 1991 की हॉलिवट फिल्म अकिस बिफोर डाइंग से प्रेरी थी जो की अगला गीज़ उन्वी आपट जो की अगला गीज़ यह जो की थीज़ जो की चाने की बढ़रा गीज़ चुनते हैं हुआ हुआ है हुआ है समझ कर चांद जिसको आसमा ने दिल में रखा है मेरे महबूब की तूटी हुई चोड़ी का तुकड़ा है समझ कर चांद जिसको आसमा ने दिल में रखा है समझ कर चांद जिसको आसमा ने दिल में रखा है मेरी नजरों से देखो तो वो मेरे दिल का तुकड़ा है मेरी नजरों से देखो तो वो मेरे दिल का तुकड़ा है मेरी नजरों से देखो तो वो मेरे दिल का तुकड़ा है मेरे हाथों में जब चूड़ी ठनकती है तो इस गोरी गलाई में ये दिल बनके धड़कती है ये दिल बनके धड़कती है ये चूड़ी आशिकों को प्यार के लगमे सुनाती है सुहानी रात की हामोशियों में हीर गाती है ये चूड़ी हीर गाती है ये चूड़ी हीर गाती है जमी पर जो उतर आया ये वो जन्नत का नगमा है समझ कर चाल जिसको आसमाने दिल में रखा है मेरे महबूब की तूटी भूई चूड़ी का तुकड़ा है मेरी नजरों से देखो तो वो मेरे दिल का तुकड़ा है समझ कर चाल जिसको आसमाने दिल का तुकड़ा है मेरे महबूब जैसा इस जमाने में नहीं कोई दिया लेके भी धोंडों तो नहीं ऐसा हसी कोई कभी तूटे से तूटे ना हमारे त्यार की दोरी तेरी चाहत भी बस मेरे लिये अनमोल है गोरी बड़ी अनमोल है गोरी जुदा हम तुम नहीं ओगे हमारा तुन से वादा है समझ कर छांद जिसको आसमाने दिल में रखा है मेरी नजरों से देखो तो वा मेरे दिल का तुखड़ा है मेरे महबूब की तूटी भूई चूडी का तुखड़ा है महेश भट के निर्देशन में आई फिल्म क्रिमिनल हिंदी और तेलुगू में एक साथ बनी थी इसके मुखे कलाकार थे नाकारजून, राम्या और मनिशा कुर्याला ये जो फिल्म थी ये अंग्रीजी फिल्म दफिजिटिव कारी मेक थी लूड़ा है तू मिले दिलखी ले और जीने को क्या चाहिए ना हो तू उदास तेरे पास पास मैं रहूंगा जिन्दगी भर सारे संसार का प्यार मैंने तुझी में पाया चन्दा तुझे ओ, देखने को निकला करता है आई ना भी, ओ, दीदार को तरसा करता है इतनी हसी कोई नहीं, इतनी हसी कोई नहीं उतन दोनों जहां का, एक तुझ में सिमट के आया तुमी ले, दिल खिले और जीने को क्या चाहिए आई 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 मरता नहीं हम तुम मरते हैं होते हैं वो लोग अमर प्यार जो करते हैं जितनी आदा उतनी वाफा एक नजर प्यार से देख लो फिर से जिन्दा कर दो तु मिले दिल खिले और जीने को क्या चाहिए ना हो तु मिले दिल खिले और जीने को क्या चाहिए ना हो तु उदास तेरे पास पास मैं रहूँगी जिन्दगी भर सारे संसार का प्यार मैंने तु जीने पारा तु मिले दिल खिले और जीने को क्या चाहिए आमिर खान और राने मुखर जी के मुख्य भूमिका वाली फिल्म गुलाम 1954 की अंग्रेजी फिल्म On The Waterfront का रिमेक थी जतिन ललिट के संगीत में इस फिल्म के गीत भी काफी लोग प्रे हुए थे जादू है तेरा ही जादू जो मेरे दिल पे छाने लगा दिवाने मेरे ही तो बता क्या किया तूने मिठासा दर्द होने लगा ये क्या हुआ पहले ना ऐसा होता था मैं हूँ कहां मैं जानू ना कोई मुझे इतना बता दे घर का मेरे मुझे को पता दे जादू है तेरा ही जादू जो मेरे दिल पे छाने लगा दिवाने मेरे ही तो बता क्या किया तूने मिठासा दर्द होने लगा ये क्या हुआ पहले ना ऐसा होता था मैं हूँ कहां मैं जानू ना कोई मुझे इतना बता दे घर का मेरे मुझे को पता दे मुझे को बता दे मैंने तो ये जाना ना होता है क्या इंतजा मेरा दिल क्यों माने ना मुझे को तो हो गया है क्या मैं तेन से पहले राटो को सुथी थी तूने मेरे निदे लुझे ये रोग क्या तूने लगा दिवाना बन कैसा जगा जादू है तेरा ही जादू जो मेरे दिल पे छाने लगा ओचाना मेरी ये तो बता क्या किया तूने मिठा सा जर्द होने लगा ये क्या हुआ पहले ना ऐसा होता था मैं हूँ कहा मैं जारू ना कोई मुझे इतना बता दे धरका मेरे मुझे को पता दे बता आर ही तू होता है जारू जादू जाने मन ओ जाने जान क्या है इरादा बता छूने दे इन होटों को होटों से मेरे जरा क्या खुब है मैं भी कैसा दिवाना था क्यों इश्क से अनजाना था क्या तुब है मैं भी कैसा दिवाना था क्यों इश्क से अन्जाना था पागल मुझे तूने बनाया चाहत है क्या मुझे को बताया जादू है तेरा ही जादू जो मेरे दिल पे चाने लगा दिवाने मेरे ये तो बता क्या किया तूने मिठा सा जर्द होने लगा ये क्या हुआ पहले ना ऐसा होता था मैं हो कहां मैं जानो ना कोई मुझे इतना बता दे घर का मेरे मुझे को बता दे 1998 में में आई काजोल और अजे देवगन अभिनीत प्यार तो होना ही था 1995 की अमेरिकन फिल्म फ्रेंच किस पर आधारी थी इसे डिरेक्ट किया था अनीस पजमी ने और संगी था जतिन ललित का प्रेंच किस पर आधारी था जतिन ललित का अजनभी मुझे को इतना बता दिल मेरा क्यूं परेशान है देखके तुझे को ऐसा लगे जैसे परसूं की पहचान है कितनी भोली है तूं कितनी नादान है दिल की बातों से अनजान है अजनभी मुझे को इतना बता दिल मेरा क्यूं परेशान है देखके तुझे को ऐसा लगे जैसे परसूं की पहचान है ओ कितनी भोली है तूं कितनी नादान है दिल की बातों से अनजान है अजनभी मुझे को इतना बता दिल मेरा क्यूं परेशान है क्या सोचता हूँ मैं क्या चाहता हूँ है मुश्किल तुझे वो बताना मैंने सुना है कि मुश्किल बड़ा है तभी चाहतों को चुपाना है क्या सोचता हूँ मैं क्या चाहता हूँ है मुश्किल तुझे वो बताना हो मैंने सुना है के मुश्किल बढ़ा गे दबी चाह तुम को छुपाना राज तेरे सभी खोलते की अभी दिल अपों पे जो मुस्कान है अज नभी मुझे को इतना बता दिल मेरा क्यों परेशान है मुझे को बढ़ा बता दिल अगे दिल अगे जो एक ड्याओ जो परेशान है कैसे बताओं मेरी धड़कनों को बनाया है किसने दिवाना कैसे बताओं मेरी धड़कनों को बनाया है किसने दिवाना बेगाने को अपना कहने लगी मैं बना मेरा अपना बेगाना प्यार की हर घड़ी मुश्किलों की लड़ी ये ना समझो ये आसान है अजनभी मुझे को इतना बता दिल मेरा क्यों परिशान है सावन कुमार टाक की फिल्म सना बेवफा से एक नई तारीका चांद ने इंट्रड्यूस हुई उनके साथ थे सलमान खान प्राण पुनित इसर और डैनी और कंचन ये फिल्म पाकिस्तानी फिल्म हाख महर का रिमेक थी तूने दिल मेरा तोड़ा कहीं काला छोड़ा सनम बेवफा सनम बेवफा परना तो हमत लगा मैं नहीं बेवफा मैं नहीं बेवफा मैं नहीं बेवफा मैं नहीं बेवफा मैं बेवफा कादय दिया है जीन मुश्य किया है दिल में रहे के दिल से कैसा बत लालिया है कैसा गड़ी दिया है जीना मुश्य किल किया है दिल मेरे रहे के दिल से कैसा बखेडा लिया है प्यार सिनाता तोड़ा सावन मेरोता छोड़ा सनम बेवफा सनम बेवफा सनम बेवफा सनम बेवफा तेरे रस बड़े खोटों की कसम बेवफा का चलन नहीं छोड़ेगे हम तेरे रस बड़े होटों की कसम बफा का चलन नहीं छोड़ेगे हम ख्यालों में भी ना ये सोचना के वाकिस नहीं तेरे कैद से हम जिसने किया है हमको जुदा मिलाएगा हमको फिर वो खुदा मैं नहीं बेवफा तुने दिल मेरा चोड़ा नहीं का न छोड़ा सनम बेवफा सनम बेवफा कर दो भाप कर दो कर दो कर। खस्या मेरे हाल पर रो रही है खुदाई मेरे हाल पर रो रही है खुदाई सही जाए ना बैरी तेरी जुदाई लंबी नहीं है जुदाई की राते बरसेंगी फिर प्यार की बरसाते करता है पूरी सब की खुदा निकलती है जो भी दिल से दुआ मैं नहीं बेवफा मैं नहीं बेवफा 1992 में आई माला सिन्हा अनिल कपूर माधरी दिक्षित अनुपम खेर और सोनो वालिया की फिल्म खेल 1988 की हॉलिवूड फिल्म डर्टी रोटन स्क्राउंडल से प्रेडि थी जिसके ज़्यादतर शूटिंग कीनिया के नेरोबी शहर में हुई थी लुपम खेलिवूड़ खेल्टी यूडिए लुपम माधरी रोटन से शुपम खेल्टी ने लुपम खेल्टी खत लिखना है पर सोचते हो ये तैसे लिखो मुझे तुमसे मुहबत हो गई है मुझे तुमसे मुहबत हो गई है मेरी मानो इतना लिख दो मेरी मानो इतना लिख दो इन आखों पर खाबों की इनायत हो गई है खाबों की इनायत हो गई है कोगन मनों जेसे दिल है के धड़के जाए जो भी लिखों तुम दिल की बातें अब न चुपेंगे चुपाए मैं अच्छी हो ये तो लिख दू ये कैसे लिखों मुझे तुम से मुहाबत हो गई है मुझे तुम से मुहाबत हो गई है ये सोचा है इतना लिख दू कुछ दिन से मुझे क्या जाने क्यों ये दुनिया हफी लगती है ये दुनिया हफी लगती है ये भी लिखना अब सारे दिन है साथ कोई के जिसके बिन तबियत ही नहीं लगती है तबियत ही नहीं लगती है बताओ बताओ किन लबजों में ये लिख मुझे को तुम समझाओ मुझे तुम से मुहबट हो गई है मुझे तुम से मुहबट हो गई है मुझे तुम से मुझे तुम मुझे समझे ऐसा नहीं हो जाए ऐसा नहीं हो जाए ऐसा है तो साफ लिखो तूँ अपनी तो है ये राए हाँ अपनी तो है ये राए हाँ सच तो है क्यों शर्माओं हाँ सच तो है क्यों शर्माओं क्यों ये न लिखू मुझे तुम से मुहाबत हो गए तो लिख तो महाबत हो गए लिख दूंगी मुहाबत हो गए राहल राय अमरिता सिंग और शीबा की रोमैंटिक थ्रिलर प्यार का साया 1990 की एक अमेरिकन फिल्म का रिमेक थी जिसका नाम था घोस्ट हर घडी मेरे प्यार का साया हर घडी मेरे प्यार का साया हर गड़ी मेरे प्यार का साया हर घडी मेरे प्यार का साया जलेगा तिरे साथ सजना प्यार का साया तेरा प्यार तो सागर से भी गहरा लगता है तेरे बिना तो गुल्शन मुझे को सहरा लगता है साथ तेरा हो तो हर रंग सुनहरा लगता है साथ तेरा हो तो हर रंग सुनहरा लगता है हर घरी मेरे प्यार का साया हम तुम साथ साथ से रजनी को विदा दीजिए आप सुनते रहे आकाश्वनी दिली का गोल्ड चैनल तीन बच कर दस मिनट पर आप सुनेंगे रहना पती जाए और आपके साथ होंगी पुनिमा लेकिन उससे पहले आए सुनते हैं समाचार